समूची उत्राखन के लिए सवक्ती काफी दुखद कबर सामनी आई है जहां माभारती की रक्षा करते वे देभुमी उत्राखन का लाल देश्त के लिए शहीत हो गया जानकारी मिलिये की गोली लगने से संदिगत पुरुस्तियों में जवान की मौत हो गई आदिकारिक शैने सुत्रों ने मामली की पुष्टी नहीं की है जवान के परिजनों को गुली लगने की सूचना मिली मिल रही जानकारी के अनुसार जवान चार साल पहले भारते सेना में बढ़ती हुए थे वर्तमान में 18 कौमाव रेजमिन में तेना थे वा मौल रूप से उत्राखन के अलमोडा जनपत के रहने वाले हैं 23 साल के मनीस 24 साल पहले भारते सेना में बढ़ती हुई थे शनिबार को ही परिवार को उनके संदिगत पृस्तियों में गोली लगने की मौत होने की सुचना प्राप्त हुई थी मनीस करीब एक महने पहले ही छुटी काटकर वापस डूटी पर गई थे मनीस के यूँ चले जाने से परिजनों पर दुखों का पहाट टूट पड़ा है सूतरों 64 दो पार के समय सेना की 18 को मौज रिजमे में तैनाद सिपाई मनीस बिष्ट के सिर में गोली लग गई गोली की आवाज सुनकर जब अन्यसाती मौके पर पहुँचे देगा कि मनीस खोन से लत्वत पड़ा था इसके बाद घटना के बारे में उच अधिकारियों को सूचना दी गई इसके बाद सैनाद चिकिस तक मौके पर पहुचे जिनों ने उसे मिर्द गुशित कर दिया सैनाद इकारियों ने पुलिस को सूचना देने के बाद पुलिस कारवाई की जा रही है इस घटना से परिजनों पर दुखों का पहा टूर पड़ा वहीं समूचे छितर में शोक की लहर छा गई